Hello guys, welcome to Indo-Nepal kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं Veg Momos. दोस्तों, वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर कमेंट कर देना। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, पहले कर देना, आप सब बाद में भूल जाते हो। यहाँ पे मैंने 500 ग्राम मैदा लिया है। मैदा को एक बर्तन में डाल लिया है। अब इसमें थोड़ी थोड़ी पानी डालेंगे तो आटा गूंद लेंगे। एकदम नॉर्मल साइज़ के आटा गूंदेंगे, जैसे हम रोटी के लिए गूंदते हैं वैसे ही आटा गूंदेंगे। तो इस तरह से दोबारा फिर थोड़ी सी पानी मैं डाल लेती हूँ। तो अब हमने आटा गूंद लिया है। अब इस तरह से मेरे आटा बिल्कुल तैयार है। एक छोटे बाउल में डाल के इसको मैं पंद्रह मिनट रेस्ट के लिए रख देती हूँ। डेढ़ किलो यहाँ पे मैंने पत्ता गोभी लिया है। इसके जितने भी ख़राब पत्ते लगते हैं उसको सारे को हम निकाल देंगे। तो इस तरह से मैंने साफ़ कर लिया है और एक ग्रेटर लेके ग्रेट कर लेंगे। इसको पीस में काट के नहीं करेंगे, क्योंकि पीस करके करेंगे तो परेशानी होएगी, इस एक एक पत्ते इधर उधर हो जाते हैं। तो हमें साबुत में ही ग्रेट करना है, तो एकदम आसानी से हो जाता है। तो ये अभी मैंने इस तरह के हमारे हो गया है। अब एक बड़े बर्तन में डाल लेती हूँ और इसमें दो चम्मच नमक डाल के इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो इस तरह से मिलाने से सब्ज़ी सॉफ्ट होएगा और पानी एकदम छोड़ देगा, क्योंकि पत्ते वाली सब्ज़ी है ये तो, तो इसमें पानी बहुत है। तो मैंने पाँच मिनट ढक के रख दिया था। पाँच मिनट बाद देखिए कितना पानी है। तो इस तरह से हाथ में लेंगे और पत्ता गोभी को हम निचोड़ देंगे। तो ऐसे ही हमें सारी सब्ज़ी निचोड़ना है। तो देखिए पानी बहुत ज़्यादा है। तो इस तरह से एक बारी में निचोड़ लेते हैं। और मैंने अब देखिए कितना पानी बचा था, एक छन्नी में डाल दिया है और निचोड़ लिया। यहाँ पे मैंने धनिया डाला है, तीन प्याज को बारीक काट लिया था वो डाल दिया। अब एक दो बारी हाथ से मिला के इसको निचोड़ेंगे। तो प्याज में भी काफ़ी पानी होते हैं, तो धनिया में भी। तो इस तरह से हम अच्छी तरह निचोड़ेंगे तो पानी इसके निकल गया है। अब शिमला मिर्च डाल देंगे।
और इसको भी दोबारा से इस तरह निचोड़ लेंगे। और शिमला मिर्च भी पानी छोड़ती है। तो सारी सब्ज़ी जितने भी हमने नमक डाल के रखा है, पानी बहुत छोड़ते हैं। तो ये दोबारा से गोभी को फिर मैंने निचोड़ लिया। थोड़ी सी न्यूट्री को चूरा मैंने भिगा के रख लिया था। इसको भी तीन चार बारी पानी बदल के धो लिया। अब कपड़े में रख के इसको निचोड़ के सब्ज़ी में मिक्स कर देती हूँ, जो हमने स्टफिंग के लिए तैयार कर रहे हैं। सारी चीज़ को मिला दिया है। तो अच्छी तरह से एक बारी मिक्स कर लेते हैं। अब इसमें एक डेढ़ इंच अदरक को मैंने बारीक काट लिया था, वो डाल दिया। और दो हरी मिर्च, नमक डाला है और दो चम्मच आमचूर पाउडर और धनिया पाउडर एक चम्मच डाल के इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी। नमक थोड़ी हिसाब से डालेंगे, पहले भी हमने काफ़ी नमक डाला है। अब यहाँ पे मैंने आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच नमक, एक चम्मच और चाट मसाला डाल लिया है। टोटल मैंने तीन चम्मच चाट मसाला डाला है इसमें। तो इस तरह से मिक्स कर लेंगे और हमारे आटा भी बिल्कुल तैयार है। तो इस तरह से मोटे से पेड़ा लेंगे और मैं मैदा, सूखा मैदा ही लगा रही हूँ। तो मैं इस तरह से इसको बेल रही हूँ। तो हमें एकदम बड़ा साइज़ के बेलना है और पतला भी बेलना है, क्योंकि मोमोस के वो पतले होता है, मोटे नहीं होता है। तो इस तरह से अभी मैंने इसको मैं उठा के इधर उधर पलटा पलटा के बेल रही हूँ। तो किनारे पे भी पूरे बेलेंगे। तो ऐसे ही हमें जितना पतला हो सके उतना ही पतला बेलना है। जैसे एक बारी हम उठाते तो मैदे की रोटी मोटी हो जाती है। तो मैं यहाँ पे एक कटोरी ले रही हूँ, उससे मैं काट रही हूँ। एक एक पीस करके बनाएँगे तो काफ़ी टाइम लगेगा। इस तरह से हमारे बहुत जल्दी बन जाते हैं। तो मैं छः सात पीस पहले काट के आपको दिखाती हूँ। तो इस तरह से और फिर और काट लेंगे। तो देखिए छः सात पीस मैंने एकदम काट लिया है। अब इसमें हम स्टफिंग रख के इसको बंद कर लेंगे।
तो हाथों से पकड़ेंगे, अंगूठे से और उंगल से। तो इस तरह से चुन्नट बनाते हुए और दूसरे अंगूठे से थोड़ी दबा देंगे। तो इस तरह से हम घुमा घुमा के इसको बंद करेंगे। एक पीस मैंने बना लिया है, बाकी के मैं दिखाती हूँ। तीन चार पीस दिखाऊँगी। तो इस तरह से अब दूसरे पीस भी मैं बंद कर रही हूँ। जैसे हम बंद करते जाएँगे, इसकी स्टफिंग बाहर निकलती, निकलेगी तो अंगूठे से उसको थोड़ी दबा देंगे अंदर। तो इस और बाकी को भी इस तरह से ही बनाएँगे। अंगूठे और उंगल के सहायता से फोल्ड करते ही जाएँगे। तो इस तरह से अगर आप में से किसी को समझ नहीं आ रहा हो इस कैसे करना तो जैसे हम आलू के पराठे बनाते समय फोल्ड करते हैं, उस तरह से ही करना है। तो इस तरह से हमने बना लिया इतना। अब मैंने पहले ही पानी रख दिया था स्टीमर में, अब गर्म हो गया अब मोमोस रखेंगे इसमें एक एक पीस करके। तो इस तरह से सारे को हमने रख लिया है। अब इसमें मैं ऑयल हल्का लगा दूँगी। हल्का ऑयल लगाने के बाद में 20 मिनट इसको स्टीम में पकने देंगे। यहाँ पे मैंने चटनी के लिए एक टमाटर लिया है, तीन सूखी हुई लाल मिर्च, थोड़ी आधा चम्मच धनिया पाउडर और नमक स्वाद अनुसार बिल्कुल थोड़ी सी चटनी भी हमारे तैयार है, मोमोस भी हमारे बिल्कुल तैयार है पक के। तो इस तरह से हमारे मोमोस बन गए हैं। दोस्तों, आप सभी को रेसिपी अच्छी लगेगी तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। और आप भी बनाइए, खाइए, अपने बच्चों को खिलाइए। और इसमें अजीनोमोटो मैंने बिल्कुल नहीं डाला है।